तो हेलो सर, नमस्कार, मेरे चैनल yuganshreporter पे, और आज मैं आपको chhatrapatishivajimaharaj के विषय में बायोग्राफी casestudy सब बताऊंगा। तो फिर स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। का जन्म 19 फरवरी 1630 को हुआ। इनके पिता का नाम था शाहजी भोसले और माँ जीजाबाई। शाहजी भोसले उस टाइम मुगलों की सेवा में लगे हुए थे, तो फिर वो उन्होंने ज्यादा टाइम नहीं बिता पाते थे शिवाजी के साथ। तो फिर जीजाबाई जो उनकी माँ थी, उन्होंने शिवाजी के साथ ज्यादा टाइम बिताया है ना। तो फिर जीजाबाई ने छत्रपति शिवाजी छोटा सा बच्चा, उसको गीता से लेकर रामायण, रामायण से लेकर महाभारत और सारी पौराणिक कथाएं सुनाया करती थी। उसका असर क्या हुआ कि बचपन से ही शिवाजी के अंदर एक लीडरशिप क्वालिटी दिखने लगी। लेकिन वहीं पे मावल नाम की एक जगह हुआ करती थी जो पुणे के पास थी, आज का जो पुणे है ना उसके पास। तो फिर मावल के वही पिछले पिछड़े गरीब लोग, लेकिन उनमें क्षमता बहुत थी, शक्ति बहुत थी। तो फिर शिवाजी ने देखा 12-15 साल की उम्र में 3 साल वही जंगलों में घूमता रहा। शिवाजी ने देखा कि इन लोगों में तो शक्ति बहुत है, क्षमता बहुत है, लेकिन ये लोग अनगाइडेड मिसाइलें हैं। तो फिर शिवाजी ने एक दिन गांव के दोस्तों लोगों को, बहुत सारे लोगों को इकट्ठा करा और क्या बताया कि मराठाओं को मुगलों के नौकर के रूप में जाना जाता है। और ये जो नौकर शब्द है ना, ये जो गुलामी है, ये सिर्फ एक मानसिकता है और कुछ नहीं है। It is a state of mind and nothing. ये कहते हैं कि गुलामी एक मानसिकता है और कुछ भी नहीं है। आप गुलाम अपने मानसिकता के कारण है। तो फिर पहली बार गांव मराठाओं को गुलामी की मानसिकता से पहली बार निकालने के लिए टीम तो छोटी थी, मैन पावर थी नहीं, रिसोर्सेज थे नहीं, फंड्स थे नहीं, और उधर से कहीं से सपोर्ट, ताकत और अलायंस था नहीं।
तो शुरुआत बहुत इंटेलिजेंट हुई। और आप ये भी मान सकते हो शिवाजी को आप कंबाइंड अवतार मान सकते हो Maharana Partap के शौर्य, बल, ताकत और साहस का, और कौटिल्य चाणक्य पंडित उनकी बौद्धिक शक्ति और उनकी कुटल नीतियों का ये कंबाइंड अवतार थे। तो ये क्या करते थे? छापामार युद्ध करते द्विकंटक नीति के साथ। इसे क्या बोलते हैं? ग्वारिल्ला वॉरफेयर। और ग्वारिल्ला वॉरफेयर को क्या बोलते हैं? गनीमी कावा। देखिए छोटी उम्र में, अरे age does not matter, age कभी मैटर नहीं करती कि आप जो काम कर्म है, आपके जो कर्म है उसमें एज मैटर नहीं करती। चलो अब वापस टॉपिक पे आते हैं। क्या था? हाँ, गनीमी कावा। गनीमी का मतलब दुश्मन और कावा मतलब उसको बेवकूफ बनाकर हराने की टैक्टिक्स। और ये ऐसे टैक्टिक्स के साथ लड़ते थे कि इन्हों, इनको पहाड़ी चूहा भी बोला जाता है, क्योंकि ये पता नहीं कहाँ से निकल गए, कहाँ से निकल गए, दुश्मन में अटैक करा करते थे। और छोटी सेना के बावजूद इन्होंने अपना साम्राज्य दक्षिण से ऊपर से नीचे, गुजरात से वहां तक पूरा फैला दिया। एक बार उधर के ही राजा आदिल शाह ने इनके पिता को मराठाओं में से ढूंढकर जेल में बंद कर दिया, कारावास दे दिया। तो फिर ये बहुत दिन तक सोच रहे कि कैसे अपने पिता को बाहर निकाले, कैसे बाहर निकाले। तो फिर उस समय शाहजहां भी था दिल्ली में, और देखिए शाहजहां भी था मुसलमान और आदिल शाह भी मुसलमान, लेकिन पॉलिटिक्स तो पॉलिटिक्स है ना। तो फिर शिवाजी ने कैसे ये शाहजहां और आदिल शाह को कैसे लड़वाया वो भी जान लेते हैं, है ना। इन्होंने कैसे अलायंस बिल्ड करी, इतने मास्टर अलायंस के बारे में बोला कि इस पे इन्फ्लुएंस डालो, ये मेरे पिता को छोड़े। और फिर शाहजहां ने बोला कि ठीक है। फिर शिवाजी ने बोला कि तुम्हारे कई युद्ध होने वाले हैं बाद में, और अगर तुम्हें नॉर्थ साइड से इधर के साइड से मदद चाहिए हो तो फिर मैं छत्रपति शिवाजी तुम्हारी मदद करूंगा। तो फिर शाह शाहजहां ने बोला कि ठीक है छुड़वा देंगे। फिर बोला कि छुड़वा देंगे तो फिर छुड़वा दिया। Chhatrapati Shivaji Maharaj इनके लिए युद्ध लड़ना बेशक जरूरी ना हो, लेकिन युद्ध जीतना बहुत ज्यादा जरूरी हुआ करता था। कई बार तो ये युद्ध लड़े बिना ही जीत जाया करते थे, यही तो इनकी चतुराई थी। ये कहा करते थे कि सामने वाला सरेंडर कर देगा स्वॉर्ड निकालने से पहले, सरेंडर बिफोर द Sword comes out. जो इनको बर्बाद करने आता था वो ही इनको आबाद करके जाता था। और ऐसे नहीं कि एक ही जगह लगे रहे, इन्होंने ये साथ साथ पैरेलल लीडरशिप भी बिल्ड करा करते थे। उधर कोंकण कोस्ट लाइन जो आज का महाराष्ट्र है, गुजरात है और गोवा है और वहीं से नीचे तक कर्नाटका है, वहां तक इन्होंने एक नेवी बिल्ड करी, एक समुद्री सेना बिल्ड करी। एक फैक्ट बताऊं आपको कि chhatrapatishivajimaharaj को Father of Indian Navy भी कहा जाता है। और एक और बात आप सीखेंगे, preparation of scenario analysis. Scenario analysis का मतलब कि अगर सिनेरियो ए होगा तो मैं ऐसे लड़ूंगा, बी होगा तो ऐसे लड़ूंगा, सी होगा तो ऐसे लड़ूंगा। सिनेरियोज की तैयारी पहले ही कर लेनी चाहिए। तो फिर उस समय का तानाशाह आदिल शाह शिवाजी से बहुत तंग आ चुका था। तो फिर आदिल शाह ने सबसे अपने सबसे बड़े सेनापति, सबसे चीफ जनरल अफजल खान को भेजा और कहा कि कैसे भी करके ये छत्रपति शिवाजी को खत्म करके आए। तो फिर अफजल खान जाता था, जानता था कि शिवाजी एक ईमानदारी, ईमानदार आदमी है। तो फिर अफजल खान ने शिवाजी को एक प्रपोजल भेज दिया और उस प्रपोजल में कहा कि क्या तुम मेरे साथ मिलोगे अकेले? तो फिर शिवाजी ने कहा कि हाँ ठीक है, मिल लेंगे। और फिर अफजल खान ने कहा संधि करना चाहता हूँ। फिर छत्रपति शिवाजी ने कहा ठीक है, कर लेंगे संधि। फिर अफजल खान ने कहा कि अफजल खान ने फिर बोला कि नियम ये है कि ना तुम्हारे पास कोई सेना, ना मेरे पास कोई सेना, ना तुम्हारे पास कोई अस्त्र शस्त्र, ना मेरे पास कोई अस्त्र शस्त्र। तो फिर शिवाजी ने कहा कि ठीक है, हम मिल लेंगे। तो फिर शिवाजी से ढाई गुना बड़ा अफजल खान आकर के गले मिलने लगा शिवाजी से। तो फिर गले मिला और फिर अफजल खान ने पीछे से खंजर निकाला और शिवाजी के पीठ में घोंप दिया। प्रिपेयर्ड थे पहले से शिवाजी, प्रिपेयर्ड थे। एक ऐसी लोहे की बुलेट प्रूफ जैकेट पहनी हुई थी कि उसमें कितने भी खंजर डालो घु-, अंदर घुसे नहीं, लेकिन दिखाई नहीं पड़ता था। फिर शिवाजी ने हाथ खींचा और उनका सिंह नख बाहर आ गया। और वो जो सिंह नख नाम का जो चाकू होता है ना उनका, वो शेर के पंजे जैसा इतना सॉलिड कि उसे घुसाया अफजल खान के पेट में और वहां से उसकी किडनी बाहर निकाल दी।
तो फिर उसे मारते ही उसकी सेना का मनोबल तोड़ दिया, मानसिक दिशा को कमजोर करके उनका प्रतापगढ़ किला जीत गए। तो फिर इससे क्या सीखा आपने कि प्रिपरेशन रखो वर्स्ट की भी, और अगर जीत गए या हार गए तो उसे अपने ऊपर हावी मत होने दो। तो फिर शिवाजी इतना बड़ा किला जीत गए, इतना बड़ा किला जीत गए कि ऐसे नहीं कि इतना बड़ा किला जीत गए आराम करेंगे, रेस्ट करेंगे, मजे करेंगे। उसके 18 दिन के बाद फोर्ट ऑफ पन्हल उसे भी जाकर कैप्चर कर लिया। चलो एक बार हारने का भी किस्सा सुन लो। तो फिर उस टाइम मिर्जा राजा जयसिंह हुआ करते थे। तो फिर मुगलों ने राजा जयसिंह को अपने साथ मिलाकर उनको मिर्जा राजा जयसिंह बोल दिया। तो फिर मिर्जा राजा जयसिंह ने शिवाजी को एक युद्ध में हरा दिया। हरा दिया, बहुत बड़ी बात हो गई। तो फिर मिर्जा राजा जयसिंह ने शिवाजी से पुरंदर की ट्रीटी साइन करवा ली और उस ट्रीटी को साइन करवाते टाइम उनसे उनके 23 किले छीन लिए गए। तो फिर 23 किले किले छीन लिए गए, इतनी बड़ी हार हो गई। हाँ, ये हार थी, पर आप ये मत सोचो कि शिवाजी अब रुकने वाले भी थे। शिवाजी रुकने वालों में से नहीं, शिवाजी ऐसे बंदे जो कभी नहीं रुकते। तो फिर उसके कुछ सालों बाद ही 360 किले और जीत लिए। कुछ सालों में ही 360 किले, इतने सारे किले हो गए। और 23 किले छोड़े 360 किले जीत लिए। इनकी लड़ाई किसी भी प्रकार से किसी धर्म के अगेंस्ट नहीं थी, ये सुन लो। इनकी लड़ाई थी मराठाओं की सुरक्षा करने की, जो मुगलों ने मराठाओं को नौकर बनाया था उनकी सुरक्षा करने की। इनकी लड़ाई मुसलमानों के खिलाफ नहीं थी, वो मुगलों के खिलाफ थी। मुगल जो बाहरी देश से आए थे और मराठाओं को नौकर बनाया था, उनके अगेंस्ट थी। क्योंकि मुसलमान तो इनकी टीम में बहुत सारे थे, इनके कई गुरु भी मुसलमान थे, इनका सेनापति भी मुसलमान है, इनके कई दोस्त मुसलमान, बहुत सारे मुसलमान, इनके कई सेना के बंदे भी मुसलमान, इसलिए ये मुगलों के अगेंस्ट थे। इन्होंने छापा मार युद्ध से इतनी बड़ी सेना इकट्ठी कर ली। और एक और बात जो इस वीर मराठा को मुगलों से अलग करती थी वो था स्त्रियों के प्रति विशेष सम्मान। ये कहा करते थे कि माँ, औरतें और बच्चे, इनको कोई परेशान नहीं करेगा, चाहे कुछ भी हो जाए। और ये जो इनकी लीडरशिप महाभारत, भगवत गीता, रामायण पढ़ने से इनमें जो आई, वो इन्होंने अपने सैनिकों में भी कूट कूट कर भर दी। तो उस टाइम मुगल लोग स्त्रियों को उठा लिया करते थे। तो फिर इन्होंने अपने सैनिकों से कहा कि किसी दूसरे धर्म का अपमान करेंगे नहीं, किसी दूसरे की स्त्री को कभी गलत नजर से देखेंगे नहीं, और अगर कोई मेरा सेना, सेना का बंदा देखते हुए मिल गया तो उसे खत्म कर दूंगा। और इनकी यही वि-, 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 इन्होंने वो वैल्यूज अपनी टीम के अंदर डाल दी, वो क्वालिटीज डाल दी जिससे इनको इतनी रिस्पेक्ट अर्न हुई, इतनी हुई, इतनी हुई, इतनी हुई, इतनी हुई कि लोग अब उनके लिए जान देने लगे। और मैं आज चाहता हूँ कि इस वीर मराठा की कहानी पूरे देश में पहुंचे। तो फिर अगर आप में थोड़ी सी भी इच्छा है कि इस वीर मराठा की कहानी सबको पता चले, तो फिर इसे पूरे व्हाट्सएप में हर कांटेक्ट को भेज दीजिए। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट शेयर करना और इस वीडियो को शेयर करना अपने फ्रेंड, फैमिली, relatives के साथ, ताकि उनको भी ये नॉलेज मिल सके, उनको भी chhatrapatishivajimaharaj की casestudy, बायोग्राफी सब पता चले। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, notification bell पे क्लिक करो ताकि आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उस पर ठटाक क्लिक करके वीडियो देख लो। तो फिर गाइस मिलेंगे बाद में। जय हिंद, जय भारत।